Welcome to DM classes. आज हम लोग देखेंगे जो इजराइल और फिलिस्तीन के बीच जो संघर्ष हुआ है उसके बारे में, है ना। तो इसमें हम लोग देखिए देखेंगे कि Al-Aqsa, जो Al-Aqsa है मस्जिद एक है, अब एग्जाम में पूछ सकता है कि Al-Aqsa क्या है, तो ये Al-Aqsa यानी Al-Aqsa एक मस्जिद है। वह हमला कहाँ हुआ है? इसी Al-Aqsa मस्जिद पर इजराइल और फिलिस्तीन के बीच इसी मस्जिद के लिए झगड़ा हो रहा है, है ना। यानी Al-Aqsa मस्जिद हमला और इजराइल फिलिस्तीन संघर्ष के बारे में हम लोग आज जानेंगे कि इसके पीछे क्या कारण है। तो इस, इसके बारे में हम लोग क्या-क्या पढ़ेंगे Al-Aqsa मस्जिद हमला और फिलिस्तीन संघर्ष के बारे में। सबसे पहले ये खबर में क्यों है जिसके बारे में जानेंगे, फिर Al-Aqsa मस्जिद क्या है, इजराइल फिलिस्तीन संघर्ष, फिर भारत पर प्रभाव इसका क्या पड़ेगा और लास्ट में हम लोग निष्कर्ष देखेंगे। तो चलिए हम लोग सबसे पहले चलते हैं कि खबर में क्यों ये बना हुआ है अभी, है ना। तो चलिए शुरू करते हैं कि अभी खबर में क्यों है ये। खबर में है करा हाल ही में यानी कुछ दिन पहले ही इजराइल और फिलिस्तीन के बीच आपसी संघर्ष फिर से आक्रामक रूप, आक्रामक रूप से उभर गया और इस नए विवाद व संघर्ष की वजह Al-Aqsa मस्जिद है, है ना। ये जो नया विवाद है इसकी वजह ही क्या है, Al-Aqsa मस्जिद है। यानी जो बाहर इजराइल और फिलिस्तीन के बीच आप देखें तो झगड़ा जब से वह देश बना है, यानी 1948 में ही फिलिस्तीन बना है, 1948 में ही एक देश फिलिस्तीन से ही बना है और उसी समय से ही फिर सड़सठ में, सत्तर में, तिहत्तर में बार बार यानी ये झगड़ा दोनों के बीच संघर्ष हो रहा है। तो इस Al-Aqsa मस्जिद के लेकर ज़्यादा झगड़ा हो रहे हैं। नेक्स्ट देखिए करा भारत और इजराइल और भारत ने इजराइल और फिलिस्तीन आतंकवादियों के बीच बढ़ते तनाव के मद्देनज़र यरूशलेम में हुई झड़पों और हिंसा पर गहरी चिंता व्यक्त करते हुए स्थिति संभालने के लिए दोनों पक्षों से आह्वान किया है। किसने? भारत ने इजराइल और फिलिस्तीन दोनों से। फिर करा दरअसल यरूशलेम स्थित Al-Aqsa, यानी इसका मतलब है कि यरूशलेम में ही स्थित है Al-Aqsa मस्जिद, पर इजरायली पुलिस द्वारा वहाँ नमाजियों पर भीषण गोलीबारी की गई। जो नमाज पढ़ रहा था वहाँ पर भीषण गोलीबारी की गई और 300 से ज़्यादा लोग गंभीर रूप से क्या हो गए, हताहत हो गए।
इससे पूर्व 10 मई को भी इजराइल पुलिस ने Al-Aqsa मस्जिद में नमाज अदा कर रहे लोगों पर हमला किया था, जिसमें कई लोग घायल हो गए थे। गौरतलब है कि 10 मई को यहूदियों द्वारा यरूशलेम दिवस भी मनाया जाता है। यानी पूछ दे एग्जाम में कि यरूशलेम दिवस किसे, किनके द्वारा मनाया जाता है, तो यहूदी धर्म द्वारा। कब मनाया जाता है, तो 10 मई को, है ना। तत्पश्चात तब जवाबी कार्रवाई के रूप में आतंकी समूह हमास द्वारा इजराइल पर रॉकेट दागे गए। एक आतंक हमास पूछ सकता है एग्जाम में कि हमास क्या है, तो हमास एक आतंकी समूह है जो कहाँ का है, फिलिस्तीन का। आगे देखिए Al-Aqsa, Al-Aqsa मस्जिद के बारे में करा यरूशलेम यहूदियों, मुस्लिमों और ईसाइयों, याद रखना है कि इनके यहूदियों, ये जो देखिए ये यरूशलेम में है जो यहूदियों, मुस्लिमों और ईसाइयों की समान आस्था का केंद्र है। इसका मतलब Al-Aqsa जो मस्जिद है वहाँ पर यरूशलेम में यहूदी, मुस्लिमों और ईसाइयों की समान आस्था का केंद्र है। यानी तीन धर्म है, Al-Aqsa मस्जिद तीन धर्मों के लिए प्रसिद्ध है, ये भी ध्यान देना है, यहूदियों के लिए, मुस्लिमों के लिए और ईसाइयों के लिए। यहाँ ईसाइयों के लिए पवित्र सेपुलर चर्च है, जो ईसाई लोग हैं उसके लिए वहाँ Al-Aqsa यरूशलेम में चर्च भी है। मुस्लिमों के लिए पवित्र Al-Aqsa मस्जिद है जिसके बारे में चर्चा है, और यहूदियों के लिए टेम्पल माउंट स्थित है। यहूदियों से हैं तो टेम्पल याद हम लोग को रखना है कि जो Al-Aqsa मस्जिद है वह मुस्लिमों का पवित्र स्थल है, ये महू जिसमें और वो जो यरूशलेम में है, यरूशलेम में ही ईसाइयों के लिए क्या है, तो ईसाइयों के लिए आप देख रहे हैं ना जो पवित्र है सेपुलकर जो चर्च है वहीं पर है। मुस्लिमों के लिए Al-Aqsa मस्जिद और यहूदियों के लिए टेम्पल माउंट स्थित है यहीं पर। अक्सा एक अरबी भाषा शब्द है जिसका अर्थ है सुदूर। मक्का और मदीना, मक्का और मदीना के बाद Al-Aqsa मस्जिद को इस्लाम के तीसरे पवित्र स्थल के रूप में जाना जाता है। यानी कि मक्का और मदीना जो ये, ये जो इस्लाम है उसके लिए तो दोनों पवित्र स्थल हैं ही, लेकिन तीसरे नंबर पर Al-Aqsa मस्जिद को वह पवित्र स्थल के रूप में मानते हैं। यह मस्जिद एक पहाड़ पर स्थित है। आप ध्यान दीजिएगा कि जो Al-Aqsa मस्जिद है वह पहाड़ पर स्थित है। मस्जिद के परिसर में मुस्लिमों द्वारा हरम अल शरीफ या नोबेल सेक्रेटरी, जबकि यहूदियों द्वारा टेम्पल माउंट कहा जाता है। टेम्पल माउंट यहूदियों का पवित्र स्थल है।
इजराइल फिलिस्तीन संघर्ष के बारे में देखते हैं। करा इजराइल और फिलिस्तीन के मध्य संघर्ष का इतिहास लगभग सौ वर्ष पुराना है। इस क्षेत्र में निवास करने वाले अरब बहुसंख्यक थे, यानी कि जो इजराइल और फिलिस्तीन के बीच जो संघर्ष चल रहा है तो उस क्षेत्र में ज़्यादा जो निवास करने वाले थे वह कौन थे? अरब बहुसंख्यक थे, जबकि यहूदी अल्पसंख्यक में थे। इन दोनों के बीच संघर्ष की शुरुआत उस समय हुई जब अंतर्राष्ट्रीय समूह द्वारा, अंतर्राष्ट्रीय समुदाय द्वारा बाल्फोर घोषणा के तहत फिलिस्तीन में यहूदियों के लिए राष्ट्रीय घर यानी national home for the Jewish people की स्थापना हेतु ब्रिटेन का समर्थन किया गया, है ना। अरबों द्वारा इसका विरोध किया गया। धीरे धीरे यहूदियों द्वारा, यहूदियों और अरबों में संघर्ष बढ़ता चला गया। तत्पश्चात फिलिस्तीन में स्वतंत्र यहूदी और अरब राज्यों की स्थापना हेतु संयुक्त राष्ट्र ने एक विभाजन योजना प्रस्तुत की, जिसे अधिकांश यहूदियों ने स्वीकार कर लिया, किंतु अरबों ने इसे मानने से इनकार कर दिया। संयुक्त राष्ट्र के अनुसार टू स्टेट सॉल्यूशन वहाँ फिलिस्तीन और इजराइल की वैस की वैध राष्ट्रीय आकांक्षाओं को स्वीकार करता है, वहीं इस क्षेत्र में अस्थायी शांति का आधार बन सकता है। उन्नीस सौ अड़तालीस में यहूदियों ने स्वतंत्र इजराइल की घोषणा कर दी, है ना। जो यहूदियों ने स्वतंत्र इजराइल की घोषणा कर दी और इजराइल एक देश बन गया। इसके परिणाम स्वरूप आसपास के अरब राज्यों ने इजराइल पर आक्रमण कर दिया। युद्ध के अंत में इजराइल ने संयुक्त राष्ट्र की विभाजन योजना के आदेशानुसार प्राप्त भूमि से अधिक भूमि पर अपना नियंत्रण स्थापित कर लिया, जबकि जॉर्डन ने वेस्ट बैंक और मिस्र ने गाजा पर कब्जा कर लिया। जो जॉर्डन था उसने वेस्ट बैंक पर कब्जा कर लिया और मिस्र ने गाजा पर अपना अधिकार कर लिया। वर्ष उन्नीस सौ सड़सठ में प्रसिद्ध सिक्स डे वॉर, कौन से वॉर थे? सिक्स डे वॉर में इजरायली सेना ने गोलन हाइट्स, वेस्ट बैंक तथा पूर्वी यरूशलेम को भी अपना अधिकार बना लिया। परिणाम स्वरूप फिलिस्तीन ने हमास नाम से एक संगठन का उदय हुआ। फिलिस्तीन की मांग है कि इजराइल वर्ष उन्नीस सौ सड़सठ से पूर्व की अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं तक सीमित हो जाए और वेस्ट बैंक तथा गाजा पट्टी में स्वतंत्र फिलिस्तीन राज्य की स्थापना करे। साथ ही फिलिस्तीन, फिलिस्तानी जो फिलिस्तीनी शरणार्थी है उसको भी वापस फिलिस्तीन आ सके। जबकि दूसरी ओर इजराइल यरूशलेम को अपना अभिन्न अंग मानता है और इसीलिए यरूशलेम पर अपना संप्रभुता चाहता है।
भारत पर इसका देखेंगे कि क्या प्रभाव पड़ेगा। तो एक और फिलिस्तीन ने, फिलिस्तीन में भारतीय प्रयास फिलिस्तीनी अर्थव्यवस्था के लिए विभिन्न क्षेत्रों को कवर करने वाली भारत फिलिस्तीन विकास साझेदारी के माध्यम से राष्ट्र निर्माण और संस्थानों को सुदृढ़ करने पर केंद्रित रहे हैं। तो वहीं भारत इजराइल के साथ रक्षा, विज्ञान और तकनीक आदि के क्षेत्रों में एक विशेष संबंध साझा करता है। इस संघर्ष के मद्देनज़र हमास समूह द्वारा जो जवाबी कार्रवाई की गई, उसमें एक तीस वर्षीय भारतीय महिला की मृत्यु हो गई, जिसको देखते हुए भारत ने, भारत के लिए वहाँ रह रहे प्रवासियों का प्रश्न खड़ा हो गया, है ना। इस सुरक्षा, इस मामले में संयुक्त राष्ट्र में भारत के स्थायी प्रतिनिधि टी एस त्रिमूर्ति ने कल हुई संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की बैठक के दौरान ट्वीट करके कहा कि भारत इस संघर्ष को लेकर गहरे रूप से चिंतित है। इसके अलावा भारत ने सभी पक्षों से संयम बरतने और सुरक्षा परिषद के प्रस्ताव 2334 के पालन का आग्रह किया। इस प्रस्ताव जो तेईस सौ चौंतीस है, इस बात की पुष्टि करता है कि इजराइल द्वारा फिलिस्तीनी में उन्नीस सौ सड़सठ के बाद से अधिकृत क्षेत्र पर कोई भी स्थापना, जिसमें पूर्वी यरूशलेम भी स्थित है, की कोई कानूनी वैधता नहीं है और स्पष्ट रूप से अंतर्राष्ट्रीय कानूनों का उल्लंघन तथा दो राज्यों के बीच समाधान और एक न्याय संगत स्थायी और व्यापक शांति की उपलब्धि के लिए एक बड़ी बाधा है। अब निष्कर्ष हम लोग देखेंगे। इस संघर्ष के शांतिपूर्ण समाधान के लिए ज़रूरत है कि वैश्विक समाज एक साथ मिलकर आगे आए, लेकिन इस मुद्दे से संबंधित विभिन्न हितधारकों की अनिच्छा ने इसे और अधिक जटिल बना दिया है। ऐसे में जब विश्व पहले से ही भयंकर महामारी के प्रयोग प्रकोप से जूझ रहा है, तो आवश्यक है कि जहाँ तक संभव हो सके आपसी मतभेदों को बातचीत के जरिए सुलझाने पर ध्यान दिया जाए। अतः जरूरी है कि इस इस मामले में जुड़े सभी हितधारक एक मंच पर उपस्थित होकर समस्या का समाधान खोजने का प्रयास करें। दूसरी ओर इजराइल फिलिस्तीन मुद्दे के प्रति एक संतुलित दृष्टिकोण भारत के लिए अरब देशों और इजराइल के साथ अनुकूल संबंध बनाए रखने में सहायक होगा। तो इस वीडियो में इतना ही, थैंक्स.